यहाँ पर हमें एक फंक्शन एफ एक्स यानी कि कोस एक्स गिवन है और हमें x not equals to zero पर इस फंक्शन के लिए थर्ड डिग्री टेलर polynomial निकालना है अबाउट एक्स not. तो सबसे पहले हमें ये चेक करना होगा कि जो ये गिवन फंक्शन है क्या taylor's theorem या taylor series की जो हाइपोथेसिस है उसको सेटिस्फाई भी करता है। अगर नहीं करता है तो तब हम उसमें taylor's theorem लगा ही नहीं पाएंगे। लेकिन क्योंकि प्रॉब्लम कह रहे हैं determine the third degree Taylor polynomial, तो यहाँ से अंडरस्टूड है कि ये उसको सेटिस्फाई करेगा ही। बस हमें third degree polynomial find out करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि cos x infinite times differentiable है और कंटिन्यूस भी है, तो f belong C infinity over R and अब हम किसी भी फंक्शन को जब polynomial में लिखते हैं तो taylor's theorem की हेल्प से हम ये जानते हैं, क्योंकि हमें यहाँ पर थर्ड डिग्री टेलर्स polynomial चाहिए, तो यहाँ पर ये जो लास्ट टर्म आपको देखने को मिल रही है ये सिर्फ और सिर्फ रिमाइंडर को डिनोट कर रही है। ये हमारी एक रिमाइंडर टर्म है, उसी को ये डिनोट कर रही है जिसको मैंने सर्कल किया है, और जो रेस्ट पोर्शन है ये हमारा polynomial है। यहाँ पर आप देखेंगे आपको f zero, f prime zero, f double prime zero, zero क्यों ले रहे हैं क्योंकि एक्स not का जो वैल्यू है वो ज़ीरो दे रखा है, और एफ थर्ड प्राइम ज़ीरो या एफ ट्रिपल प्राइम ज़ीरो हमें यहाँ पर चाहिए। तो हमें क्योंकि फंक्शन दे रखा था f x equals to cos x, तो हम यहाँ से फर्स्ट डेरिवेटिव, सेकंड और थर्ड डेरिवेटिव, साथ ही साथ फोर्थ डेरिवेटिव निकाल लेंगे और उनका ज़ीरो पर वैल्यू वैल्यू निकालने पर हम जब इस एक्सप्रेशन में फिर से पुट करेंगे तो हमें ये इस तरह से सीरीज़ मिल जाएगी। और यहाँ पर ये जो लास्ट टर्म हमें मिल रही है देखने को, ये हमारी रिमाइंडर टर्म है। यहाँ पर जो जो जाई यूज़ किया गया है ये ज़ीरो और x के बीच का पॉइंट होता है। जाई जो है ज़ीरो कहाँ से आया है, ज़ीरो हमारा जो दे रखा था एक्स नोट, एक्स और एक्स नोट के बीच का जो पॉइंट होता है यानी कि बिटवीन। तो हमने यहाँ पर देखा है कि थर्ड डिग्री का polynomial किस तरह से निकालते हैं, थर्ड का पूछे, दो सेकंड का पूछे या सिक्स, जितनी हायर डिग्री का polynomial निकालेंगे उसमें एरर बाउंड उतना ही कम होगा, यानी कि उसमें एरर कम होगा।